Welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों आज हम कंपेयर करने जा रहे हैं अपकमिंग इलेक्ट्रिकल SUV जो कि बिल्कुल 2019 इसी साल इंडिया में लॉन्च होने वाली। एक तो है hyundai की Kona electric SUV, वहीं MG Motors जो कि यूके बेस्ड है आज की डेट में, चाइना ने इसको टेक ओवर कर लिया चाइनीज कंपनी ने। तो बिल्कुल इसका फर्स्ट मॉडल ऑलरेडी लॉन्च हो, हो चुका है हेक्टर, लेकिन जो सेकंड प्रोडक्ट है एक SUV वो भी कंफर्म है कि वो इलेक्ट्रिकल SUV इसी साल 2019 में लॉन्च। इसका मॉडल का नाम है EZS। तो बिल्कुल दोनों का हम कंपेरिजन करेंगे आज ए टू जेड। इनका जो अभी तक अपडेट निकल, मैक्सिमम अपडेट इनका निकल कर आ गया, प्राइस का भी क्लैरिटी है। तो बिल्कुल दोस्तों अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हो इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट में और जीरो एमिशन में आपको बिलीव करते हो तो बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगी वीडियो, बने रही वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से, वीडियो भी स्टार्ट कर लेते हैं जल्दी से। आज हम कंपेयर करने जा रहे हैं कोना hyundai की Kona electrical SUV versus MG Motors की SUV EZ। दोनों इसी साल 2019 में लॉन्च करने की प्लानिंग है। तकरीबन दोनों SUV टाइप गाड़ी हैं और दोनों का साइज तकरीबन सेम है। पहले इनकी स्पेसिफिकेशन से पहले इनका थोड़ा सा ओवरऑल इन गाड़ियों के बारे में जो तक अपडेट है वो कर लेते हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कि पहले कोना की बात करें तो hyundai की प्लानिंग की थी कि इसको पहले सीकेडी यूनिट की तरह ही इंडिया में असेंबल करके इसको बेचा जाएगा, बट फेम टू में जो नई <clears throat> जो पॉलिसी में चेंज आया कि अगर इन कंपनीज को किस तरह का सब्सिडी या इंसेंटिव लेना है तो इसके लिए मिनिमम 50% लोकलाइजेशन जरूरी है। इस वजह से ये अभी कंफर्म हो गया। दोनों ही गाड़ियों की बात कर रहा हूँ मैं, कोना और EZS, कि इनको स्टार्टिंग में कुछ मॉडल सीकेडी यूनिट यानी कंप्लीट नॉकडाउन यूनिट के थ्रू इंडिया में आकर असेंबल करके बेचे जाएंगे, बट अल्टीमेटली इनको इन्हीं के जो नए प्लांट है, जैसे MG Motors ने हाल में गुजरात हलोल में जो शेवले का प्लांट टेक ओवर किया था वहां पर इसको बनाया जाएगा। काफी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है इस तरह का इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए। वहीं hyundai ने भी अपने जो साउथ में प्लांट है वहां पर भी 2000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट किया ताकि इस तरह इलेक्ट्रिकल कारों को बनाया जा सके। तो बिल्कुल जब भी आ, कह सकते हैं कि लॉन्च होने के 3 4 5 महीने के बाद ये तकरीबन मेड इन इंडिया प्रोडक्ट भी मार्केट में अवेलेबल है, इनकी कॉस्टिंग का भी काफी ज्यादा फर्क पड़ेगा, क्योंकि अगर 50 स्पेशली ई अगर मैं EZS की बात करूँ तो यहाँ पर पहली कंफर्म है कि 60-70% से ज्यादा लोकलाइजेशन इस गाड़ी में की जाएगी। इनके लिए बिल्कुल SAIC जो मोटर्स कंपनी चाइना की बहुत बड़ा सेटअप है उसके उसने MG Motors को टेक ओवर किया था। तो ये already company SAIC lithium ion batteries भी हाई डेंसिटी लिथियम आयन बैटरीज बनाने में भी एक्सपर्टाइज है। तो ऐसे में ओवरऑल मुझे इसकी जो कॉस्टिंग है <coughs> तो उसमें मुझे बड़ा फर्क दिखाई दे रहा है दोनों गाड़ियों के मुकाबले में। पहले मैंने कंपैरिजन किया था MG Motors का भारत की जो XUV 300 उसका इलेक्ट्रिकल वर्जन, क्योंकि प्राइस के हिसाब से, बट स्पेसिफिकेशन के हिसाब से इसका मुकाबला सीधा सीधा कोना और लीफ के साथ है, निसान लीफ के साथ। तो इसलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। कल मैं MG Motors की EZS का लीफ के साथ भी कंपैरिजन बनाऊंगा, क्योंकि स्पेसिफिकेशन में कंपैरिजन टिकता है, प्राइस में तो बिल्कुल मैं जैसे बता रहा हूँ कि कोई I think MG motor के सामने टिक नहीं पाएगा जिस तरह की स्पेसिफिकेशन गाड़ी और प्राइस निकल कर आ रहा है।
अब दोस्तों इनकी स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं असली। दोनों में lithium ion high density lithium ion battery pack मिलेगा, जहां पर इन गाड़ियों में मीडियम और हाई पावर के दोनों बैटरी पैक रहते हैं, बट इंडिया में अभी फिलहाल मीडियम पैक ही अवेलेबल हुआ क्योंकि प्राइस कॉन्शियस है यहाँ के लोग, हाई हायर पैक में वहाँ प्राइस काफ़ी ज़्यादा ऊपर निकल जाता है, ऐसे में बिल्कुल सेल की दिक्कत आएगी। तो बिल्कुल जहाँ कोना में अभी हमें स्टार्टिंग में 39.2 किलोवाट का हाई डेंसिटी लिथियम पैक मिलेगा, वहीं ई जेड में इसमें आपको 45 किलोवाट या 52.5 किलोवाट दोनों में से कोई एक बैटरी पैक मिल सकता है। इनकी मोटर की बात करूं तो <clears throat> जहां कोना 110, माफ़ कीजिए 150 किलोवाट, <clears throat> माफ़ कीजिए नहीं, अगर मैं बात कर रहा हूँ कोना की तो दोनों में ही कोना और ईजेड दोनों में ही 110 किलोवाट की मोटर है जो कि 350 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करती है। दोनों की पावर, मोटर की पावर सेम है। रेंज <coughs> की बात करूँ तो जहाँ कोना 350 किलोमीटर की रेंज एक सिंगल चार्ज में निकालती है, वहीं EZS की रेंज 430 किलोमीटर है, बट वहाँ कैपिंग है कि अगर आप उसको कंटिन्यू 60 की स्पीड पर चलाओ तो वो, वो, वो तो पॉसिबल नहीं हो पाता। तो एवरेज जो निकल कर आ रहा है वो भी तकरीबन 350 किलोमीटर, तो यानी कि दोनों की यहाँ पर रेंज भी सेम तकरीबन निकल कर आ गई। जहां पर हमें कोना पर 7.2 किलोवाट का जो चार्जर मिलेगा एवरेज, जो कि सिक्स छः घंटे में एवरेज को नॉर्मल चार्जिंग करेगा। डीसी चार्ज वहीं 100 किलोवाट का रहेगा जो कि सिर्फ और सिर्फ 45 मिनट में इसको 80% चार्ज करेगा। और अगर बात करूं मैं यहाँ पर EZS की तो वो भी बिल्कुल हाई डेंसिटी है। आपको यहाँ पर जो fast charge DC fast charger है 80% आपकी सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट में चार्ज हो जाएगी। टॉप स्पीड तकरीबन दोनों गाड़ियों की सेम है, 170 से 172 किलोमीटर के बाद दोनों की टॉप स्पीड निकल कर आ रही है। अब लास्ट में दोस्तों इनके फीचर्स हैं, <clears throat> काफ़ी सेम है तकरीबन फीचर, बट फिर भी आपके साथ मैं शेयर कर लेता हूँ। <clears throat> दोनों में ही जहां कोना में seven inch floating type touch screen information system है, डिजिटल कलर्स कलर्ड, वहीं एक आपको डिजिटल स्पीडोमीटर भी मिलेगा। इसके अलावा रीजनरेटिव ब्रेकिंग जो कि इलेक्ट्रिकल कारों में तकरीबन सभी में ये एक, एक बेसिक स्टैंडर्ड सभी में मिलता है। इसका बड़ा बेनिफिट है क्योंकि इस मैकेनिज्म में जब भी आप ब्रेक लगाते हो तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है जो कि दोबारा से आपकी लिथियम आयन बैटरीज को चार्ज करती है। तकरीबन सेवन टू एट परसेंट आपको एक्स्ट्रा चार्जिंग इस बैटरीज की हो जाती है बिकॉज ऑफ रीजनरेटिव ब्रेकिंग। वहीं काफ़ी काफ़ी हाई एंड फीचर्स है इसमें। और कोना की बात करूँ तो यहाँ पर आपके हीटेड एंड वेंटिलेटेड फ्रंट जो सीट्स है वो बिल्कुल आप गर्म और ठंडा आप उसको कर सकते हो। इसके अलावा वायरलेस स्मार्टफोन चार्जिंग बिल्कुल वो भी आपका ऑप्शन है, टॉप मॉडल में आपको ये चीज़ मिलेगी। ऑटोमेटिक इमरजेंसी ब्रेकिंग बिल्कुल, लेन असिस्ट, क्रूज कंट्रोल, इस तरह के सेफ्टी फीचर्स भी आपको मिलेंगे। और dual air bag, ABS with EBD as standard, ये सब भी आपको मिलने वाला है। वही बात करूँ EZS की तो वहाँ पर आठ इंच टच स्क्रीन के अलावा सतारह इंच अलॉयज व्हील बिल्कुल का, काफ़ी अच्छे डायमंड कट सतारह इंच अलॉय व्हील आपको मिलने वाला है। Cruise control, lane assist, dual air bag, ABS, EBD, Apple CarPlay, Android Auto, regenerative braking, ये सब फीचर्स भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। अब लास्ट में बात करते हैं प्राइस की, जहां इसके हमें कोना का जो प्राइस 39.2 किलोवाट जो बैटरी है उसका प्राइस जो यहाँ पर 25 लाख निकल कर आ रहा है। वहीं MG motors का बिल्कुल अगर मैं 45 किलोवाट की बैटरी की बात करूँ तो उसका प्राइस तकरीबन 15 से 18 लाख निकल कर आ रहा है। वहीं अगर 52 किलोवाट की बात करूँ तो वो भी शायद तो 20 लाख से ऊपर इसका प्राइस जाएगा। बट यहाँ पर जो 45 kilowatt lithium ion battery pack है उसका प्राइस यहाँ पर 15 से 18 लाख के बीच में आ रहा है। बाकी इसी साल लॉन्च होने वाली है, तो जैसे ही और कोई अपडेट निकल कर आता है तो बिल्कुल आपको शेयर करूंगा सबसे पहले। धन्यवाद दोस्तों आज की वीडियो देखने के लिए।